सवाद छे बजे प्रोसेशन का पिछला ही हिसा है आगे का हिसा निकल लिया था तो पिछला हिसा है वहाँ पे उस प्रोसेशन में जो लोग शामिल थे और वहाँ जो लोग खड़े हुए थे लोकालिटी में उनके बीच में आपस में थक्रार हुई और उसके बाद पर और उस समय जो हमारे अधिकारी थे सान इस्पेक्टर और उनकीसा जो टीम थी उन्होंने तोनों साइट को अलग करके बीच में पुलिस थी और इननों को कंट्रोल करने की कोशिश की और उसी सिलसले में इंजरीज भी हुई पुरे इंसिडेंट में नौ लोगों को इंजरीज हुई है इसमें आठ पुलिस कर्मी है पुलिस अधिकारी है एक सिविद्यन है ये दर्शाता है कि पुलिस ने पीछ ने रहके दोनों जो बक्ष थे उनको अलग-अलग किया और दूर किया जिसकी वेज़े से पुब्लिक को इंजरी होने में पुब्लिक को इंजरी नहीं इस सिलसले में अभी तक हम लोगों ने offense register करके 23 accused को arrest किया है इन 23 में से 8 accused हैं जिनके previous involvement है CCTV footage और दूर सा जो digital evidence available है उसके analysis चल रही है उसके अदार पे अभी कुछ और लोगों को identify किया गया है जिनकी धर्पकड की जाएगी और custodial interrogation किया जाएगा तीन firearm seized किया है और पांच swords seized की गई है यह case crime branch को investigation के लिए सौम दिया गया है उसी सिलसले में आद चार forensic teams FSL से scene of crime का visit किया है और samples वगरा collect किये गए है social media, video footages, digital evidences इन सब को collect करके analysis करके इस case की हर angle से तफ्तीश की जाएगी और प्रत्यक्ष रूप से उसने पार्टिसिपेट किया हो या परोक्ष रूप से पार्टिसिपेट किया हो छूटे नहीं इसके अलावा हमारी जो intelligence fusion और strategic operations unit है special cell का उसको यह जवाबदारी दी गई है जितने भी digital evidences हैं उनका detailed analysis करके evidences collect करें और इस case में जो भी लोग शामिल हैं उनको identify करके उनके खिलाब legal action दिया जाएं इस में मैं इस forum जापको पताना चाहूँगा कि investigation काफी detailed होगा थरो होगा अचुकी crime branch को investigation की जवाबतारी दी गई है उन्होंने करें चौदर टीम्स बनाई है जो हर एंगल से इस case का investigation करेंगा टीम्स कल से ही कारेरत है और जैसे जैसे results आएंगे हम press को brief करेंगे मैं एक चीज और कहना चाहूँगा सोशल मीडिया के माध्यम से कुछ लोग प्रयास कर रहे हैं तो जो लोग गलत information, misinformation या wrong information फीड कर रहे हैं जिसकी वज़े से बातावरण सुधरता नहीं है या बिगड़ता है उनके किलाभ भी उचित कानूनी करवई की जाएगे मेरी जंता से अपील है कि आप वाहों के उपर ध्यार नहीं दें अगर कोई facts या verify करना है control room को आप संपर कर सकते हैं या हमारे senior अधिकारी को संपर कर सकते हैं जिनको ये सूचना है कि आपको सही जानकारी उपलत करा है दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा कि इस investigation के साथ साथ पुलिस ने peace committees या अमन कमिटियां कहते हैं उनकी भी meetings की हैं और कोशिश हम लोग ये भी कर रहे हैं कि जो जंद खुराफाती लोग हैं उनकी वज़े से आम नागरिक को मुश्किल नहीं हो peace committee के माद्यम से भी शेहर में खास करके sensitive areas में शानती स्थापित करने का पूरा प्रयास पुलिस की तरफ से किया जा रहा है पहले भी peace committee की meetings हुई है यह incident वा उसके पहले भी और अभी भी होती रहेंगी क्योंकि हमें यह मालूम है कि इस तरह के incidents में दुशरारिती तत्व हैं वही भाग जादा लेते हैं आम public जो है उसका कोई interest ऐसे incidents में नहीं होता है तो हरे community के leaders को संगठित करके different areas में यह peace committee की meetings भी हम लोग कर रहे हैं ताकि जल्दी से जल्दी नॉर्मलाइज और situation CAPF के additional forces मांग के हमने deploy किये हैं जहांगीरपुरी के अलावा भी शेहर के जो दूसरे समेधनशील विस्तार हैं वहां पे CAPF का deployment किया गया है डेली पुलिस का भी additional deployment किया गया है और जो अधिकारी है senior अधिकारी उनको यह निर्देश है कि जब तक इस्तिती सामाने नहीं हो जाती है वो फील्ड मे रहें और कोई भी incident होता है तो उसको immediately और appropriately उसको handle करें तेंक यू एक नट अगर आपको सवाल पूछना है एक एक करके पूछे में और एक साथ बोलेंगा तो मेरी समझ में आप आपस महीं तह कर लें कौन सवाल पूछेगा आपने देखा होगा कि F.I.R. पुलिस की तरफ से रिजिस्टर की गई और इसमें इंवेस्टिकेशन में जो भी पक्ष के विरुत में हमें साक्ष मिलेंगे उनको एरेस्ट किया जाएगा इसमें कोई भेद भाव नहीं कर रहे हैं अभी भी जो 23 व्यक्ति एरेस्ट किये गए हैं उसमें दोनों पक्ष के लोग शामलें मैंने आपको बताया कि केस का इंवेस्टिकेशन काफी थरोली किया जाएगा जो भी प्रत्यक्ष या परोग रुप से इसमें शामिल है उनके विरुत कारवाई की जाएगी अभी एंवेस्टिकेशन का विशह है मैं बहुत क्लिरली आपको बोल रहा हूं इंवेस्टिकेशन में जिसके खिलाफ एविदेंस मिलेगा उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी इर्रिस्पेक्टिव अव क्लास, क्रीड, क्मुनिटी, डिलिजिएगी एक की जब एकनूल हो इसके खिलाफ के बिलेगाई तमेठात मैं गेटाम क्ल ुः इंवेटाम का बना स deepest अप्राफ की जिए इंवेस्टिको體 खिलाफ का सतीछ κα 0 अविस्टिकेशन का विलिए आएग एंपलेवेस्घ्टीके घाएगी प्रियमेक्यूस, इक का लिए प्रियमेक्ष। मंगल बजार रोट, मेंधर पर्क, वाया प्यार्म आप्त प्रोड, K ब्लोग, BC मार्क पर्श अवाषल चॉप, G ब्लोग, मंगल बजार रोट, मेंधर पर्क. और अत्र प्र कfelा आवजू अलねवी फजस्टे रेटर बीहीत था सब्सक्ला के वहां, हैसा बिर एक बूस्टे गीजिए के इस पहां वहां मैंने difíया हैं. लगा करे के परावा प्रवाइ निद निद परावा देवा पावा दिशट्ट, विए पराव फे एंद रएष़ अन्जिट राटो निद रचीट of को प्रवी प्रावा, हम इन लगाइजने परावीर अरख बराव ङुम्राय कोई और आर पावा ओप्राव्या प्रवा अंट भ्रूमनόमी प्रशेशनी प्रॉश्य ह् साथ दिया का थन्हानजय प्रॉश्य बशियंट प्रत्राइशने दिफके बश्येति हम यह थे इसे मैश मेडिये सेवेक्षेशने प्रॉश्य गौस्ने लिजिач के दोस्ते पत्रा की पास्तियृ कि inherited we were prepared to handle this situation and as you have seen the situation was brought under control within an hour's time and we have taken effective action against the culprits foreign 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 तो है दा इसकी बात करो यह बात नहीं है जंडे की बात नहीं है जगड़ा चोटी सी बात पर बात में थार, इसकी बात में तर्थे नहीं है जो सब्सक्राइब करें दूर। पुलिस कर्मीर पहले से निवेस्टिकेशन का विशह आपने हमारे जब इंस्पेक्टर से बात की ती आएंगे उसके बाद ही हम आपको बताएं इस पर मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा हमारे लिए जो अफेंडर होता है वो अफेंडर होता है हम एविडेंस पर जाते हैं एसोसियेशन पर नहीं झाल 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 झाल